नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर शेया पवार, सर्वोते हास्पिरल फरिदावाद की आईस्यू की डिरेक्टर आपसे इस करोना वाइरस के बारे में कुछ चंद बातें और शेयर करना चाहती हूँ. पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया कि हमें करोना वाइरस को स्टेज 2 में ही रोट लेना है, हम नहीं चाहते करोना वाइरस स्टेज 3 में किसी भी प्रकार जाए, तो मैं आपको कुछ चंद बातें बताती हूँ आज फोमाइट्स के बारे में, अब हम घर में इस हैं वाइज अटो सकता है, अब छोटा से एक्शाप्ल ले लजिजे नियूजपेपर, हमारे खर में रोग सबार नियूजपेपर आता है, वहं को मैं यूजपेपर फि辇ंग देता है और हम जूजपेपर पढ़ते हैं, ये नीसपेपर में वाइजप से अटैच हो सकता है so now the problem is fomites हमें fomites से तूर रहना है हमें अपने घर में fomites की entry नहीं करनी है so यह तो है problem पर इस problem का कुछ solution है yes जैसे बिल्ट packets हैं तो आप उनको running water में detergent के साथ wash कर सकते हैं उसके आप उन्हें इस्तिमाल कर सकते हैं आप बाहर से कुछ और समान आपने मंगाया है तो अगर वो समान खराब होने वाला नहीं है तो उसको carton को वहीं छोड़ दीजिए so at least ऐसा करने से 12 से 24 गंटे बाद virus खुद ही उसमें मर जाएगा फिर आप उसको इस्तिमाल कर सकते हैं कुछ चल और बाते हैं मैं अभी भी देख रही हूं लोग बाहर घूम रहे हैं ग्रोसरी की काम नहीं होगा और आपको जाना ही है तो situation में आप क्या करेंगे तो घर आईए सबसे पहले आप किसी भी door knob किसी भी handle को मच हुए घर आके सबसे पहले आप अपने कपड़े चेंज करिए कपड़ों को वाश करिए नहीं है आप देख रहे हैं मैंने सर पर कैप भी डाली है बिकाउस मैं अपने हैड को प्रोटेक्ट कर रही हूं प्रक्ष मैं नहीं चाहती कि मेरा हैड़ पर जो मेरे हैर है वह फोमाइट के जैसे एक्ट करें अगर आप बाहर गए हैं तो आपको complete पूरा नहाना पड़ेगा अपार्ट फ्रम डैट आपने जो लड़के बाहर जा रहे हैं या आपके सर्वेंट्स हैं उन पर भी आपको पूरा ख्याल रखना है यह सब चीजों का ख्याल रखिए stay safe stay home avoid fomites fomites are the things now which you have to take care घर पे रहते हुए हमें fomites से दूर रहना है नमस्कार